अगर आप भी यूज करते हैं साबुन और शेम्पू तो हुजाएं अलर्ट दरसल चीन में हाल ही में किये गए शोद में 300 से ज्यादा महिलाओं को शामिल किया गया इसके तहेद गर्बबाद की शिकार 132 और स्वास्ते गर्ब अधारन करने वाली 170 महिलाओं में केमिकल्स की काफी मात्रा पाई गई आपको बता दे कि साबुन शेम्पू फूड टाकेजिंग समेथ प्रति दिन इस्तिमाल किये जाने वाले घरेलू उत्पादों में खास तरह के केमिकल्स मिलाई जाते हैं जिन से गर्बबाद का जोखिम होता है खास कर पांच से तेरह सप्ता के गर्ब के गिरने का खत्रा सबसे ज्यादा होता है